तो बच्चों चले साइंस की अमेजिंग सी दुनिया में। नमस्कार मंडळी, कसे आहात सर्व? I hope सर्व मजेतच असणार। और हाँ, मेरा हर बार का प्यार भरा सा सवाल होता है वो है कि आप पढ़ रहे हो ना? अरे हाँ भाई, पढ़ रहे हो या नहीं? अरे पढ़ना ही चाहिए यार, क्यों नहीं पढ़ना चाहिए? तो मैं मयूर निंबेकर आपका बायोलॉजी टीचर स्वागत करता हूं इंडिया के मोस्ट अमेजिंग प्लेटफॉर्म यानी कि फिजिक्स वाला पर, और उसी के साथ आपके तहे दिल से स्वागत करता हूं हमारे यथार्थ बैच में भी। तो भाई लोग, हमने पिछले लेक्चर में क्या देखा था? पिछले लेक्चर में हमने देखा था कि किस तरह से, किस तरह से एनर्जी का फ्लो होता है इकोसिस्टम में, बराबर है। उसी के साथ बहुत सारे हमने अलग-अलग ट्रॉफिक लेवल भी देख लिए थे, उसी के साथ हमने बायोजियो केमिकल साइकिल्स भी देख लिए थे। अरे भाई बहुत सारी चीजें हमने देख ली थी, ठीक है। तो अब क्या होगा? अब होगा हमारा नेक्स्ट चैप्टर। अब नेक्स्ट चैप्टर कौन सा है? नेक्स्ट चैप्टर है हमारा useful and harmful microbes. क्या है भाई? Useful and harmful microbes. तो I hope कि आप लेक्चर तो देख रहे होगे, और लेक्चर के साथ जो ऐप पर, जो PW App पर जो हमारी DPPs है रिगार्डिंग उस चैप्टर के रिगार्डिंग, उस उस लेक्चर के रिगार्डिंग, वो आप सॉल्व कर रहे होगे, ठीक है। तो आज हम देखने वाले useful and harmful microbes. तो ये क्या होता है, यूजफुल क्या होता है, हार्मफुल क्या होता है? हमने तो हर बार सुना है कि हार्मफुल ही होते हैं माइक्रोब्स, ठीक है। तो चलो भाई आज देखते हैं कि किस तरह से होने वाला है लेक्चर, क्या क्या होने वाला है। तो सबसे पहले देखने वाले हैं हम, क्या देखने वाले कि हमारा टारगेट क्या है भाई आज का। आज का हमारा टारगेट क्या है रखा है, हमने सेट करके रखा है, चलो देख लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले देखेंगे माइक्रोब्स एंड माइक्रोबायोलॉजी। अब माइक्रोबायोलॉजी मतलब क्या होता है, माइक्रोब्स मतलब क्या होता है, वो देख लेंगे, ठीक है बच्चा। उसके बाद हम देख लेंगे useful microbes, कौन से कौन से useful microbes कौन से कौन से होते हैं, किस तरह से होते हैं। आपके दिमाग में अभी सवाल आया होगा कि सर यूजफुल कैसे हो सकते हैं माइक्रोब्स, भाई देखते हैं, वो भी देखते हैं, ठीक है। उसके बाद राइजोबियम, लैक्टोबैसिलस और यीस्ट, ये सारे के सारे माइक्रोब्स आज हम पढ़ने वाले हैं। उनके बारे में थोड़े थोड़े थोड़ा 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 ऊपर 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 हम पढ़ेंगे, जितना आपको 9th के लिए सफिशिएंट है, या फिर आने वाले साल में जो है, आने वाले जो, जो भी क्लासेस होगी उसमें किस तरह से आपको ये सपोर्टिव रहेगा, किस तरह से आने वाले, वो आज हम देखने वाले, ठीक है बच्चा। बहुत बढ़िया। चला तर सर्वात आधी, सर्वात आधी तुम्हाला काय दिसतंय की हा काहीतरी बॅक्टेरिया आहे, बरोबर आहे। हा काय, हा आपला एक काहीतरी बॅक्टेरिया है। और ये क्या है भाई, ये क्या है, ये है आपको फंगस जैसे कुछ तो भी स्ट्रक्चर दिख रहा है, बराबर है। एक बैक्टीरिया और एक फंगस जैसे स्ट्रक्चर दिख रहा। और आपके मन में भी हर बार आता होगा कि जब भी आपको मतलब कोई बोल दे कि ये बैक्टीरिया है, ये फंगस है, तो वैसे ही आपके दिमाग में हो जाता था, मतलब ऑटोमेटिकली आपके दिमाग में आ जाता है कि भाई इससे क्या होगा, इससे क्या होगा, हमें हर बार नुकसान ही होगा, मतलब ये हर बार हमें क्या हार्म पहुंचाएगा, बरोबर आहे। प्रत्येक वेळी, प्रत्येक वेळी बॅक्टेरिया किंवा फंगसचं नाव ऐकलं की तुमच्या डोक्यामध्ये लगेच काय होत असेल, त्या बॅक्टेरिया आणि फंगस बद्दल अशी राग येत असेल, कि अरे यार ये तो हर बार मुझे इन्फेक्ट कर देता है, हर बार मुझे क्या कर देता है, वीक कर देता है, हर बार मुझे कुछ ना कुछ तो होते रहता है। मतलब ये कैसे है हमारे लिए, क्या है भाई, ये है हमारे लिए हार्मफुल। ये क्या है हमारे लिए हार्मफुल। और ये क्या है, देखो भाई, आपको कभी बैक्टीरिया जो है आपके नेकेड आईज से दिखा क्या? नहीं दिखा। उसी के साथ फंगस तो दिखा होगा, ब्रेड के ऊपर आपको व्हाइट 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 व्हाइट, लड्डू के ऊपर white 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 patches तो दिखे होंगे, लेकिन क्या आपको फंगस का इस तरह से स्ट्रक्चर दिखा क्या? नहीं, क्योंकि ये कैसे एकदम माइन्यूट, एकदम लिविंग, ऐसे tiny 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 living organisms है, बराबर है, टाइनी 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 लिविंग क्या है ये, लिविंग थिंग्स है, तो इसलिए इनको कहा जाता है माइक्रोब्स। तो ये कैसे, अगर समझो कोई बैक्टीरिया कोई फंगस हमें हार्म पहुंचाता है तो उसे क्या कहेंगे हम, उसको कहेंगे HARMFUL microbes, ठीक है, HARMFUL microbes. तो लेकिन भाई ये जो HARMFUL microbes होते हैं, आपको तो पता चल गया कि कुछ कुछ माइक्रोब्स जैसे बैक्टीरिया फंगस क्या हो गए, आपको मतलब हर बार आप गालियां देते होगे उसके कि इस बैक्टीरिया के वजह से मुझे, मैं, मेरा स्टमक पेन हो रहा है, इस फंगस के वजह से मुझे वो लड्डू नहीं खाने को मिला क्योंकि मैं उस लड्डू को खा लेता, फंगस भरे लड्डू को, तो भाई मेरा पेट में गड़बड़ी मच जाती, बराबर है। ये आप हर बार सोचते होगे, लेकिन क्या हर बार हर एक बैक्टीरिया फंगस गद्दार होगा? क्या हर बार वो हार्मफुल होगा ह्यूमन के लिए? नहीं भाई। जैसे यहां पर कुछ बैक्टीरिया दिख रहे होंगे आपको, ये है बैक्टीरिया, और ये जो बैक्टीरिया है वो तैयार करते हैं आपका मीठा मीठा सा क्या, योगर्ट, बराबर है। आपको जो पसंद है वो योगर्ट भी तैयार करते हैं। उसी के साथ आपने टॉम एंड जेरी में देखा होगा, जो चीज होता है, चीज के लिए जो जेरी भागता है उसके पीछे टॉम भागता है, वो भी किससे बनता है भाई, बैक्टीरिया से बनता है। तो मुझे बताओ ये यूजफुल हुए या नहीं हुए? उसी के साथ अभी ये है एक अपना फंगस, ये है क्या अपना एक फंगस, और फंगस भी जो है भाई, फंगस के हेल्प से हम क्या बनाते हैं, अल्कोहल बनाते हैं। लोग जो कंज्यूम करते हैं, बराबर, जो कंज्यूम करते हैं अल्कोहल, वो भी किससे बनता है भाई, वो बनता है अपने एक फंगस से। तो बताओ बच्चा, क्या माइक्रोब्स हर बार हार्मफुल हो गए हमें? यहां पर तो नहीं दिख रहा हार्मफुल। ये बैक्टीरिया तो इस योगर्ट में प्रेजेंट है, ये बैक्टीरिया के वजह से ये चीज बना है, इस फंगस के वजह से ये अल्कोहल बना है। तो मुझे बताओ, क्या ये खाने के वजह से हमें कभी कुछ हुआ है पेट में? कभी कुछ हुआ है? नहीं ना, नहीं ना। फिर भी इनमें तो क्या है, माइक्रोब्स तो प्रेजेंट है। तो ये माइक्रोब्स कैसे है हमारे? ये माइक्रोब्स हमारे लिए है USEFUL microbes, USEFUL microbes.
कशा आहेत आपल्यासाठी? हे आहे सर्वच्या सर्व useful microbes. ठीक है भाई, तो चलो अभी आपको तो समझ में आ गया होगा कि कुछ कुछ माइक्रोब जो होते हैं वो हार्मफुल होते हैं और वैसे ही कुछ कुछ माइक्रोब जो होते हैं वो यूजफुल होते हैं। फॉर एग्जांपल यहां पर आपने देख लिया। तो चलो इसको अभी शुरुआत करते हैं, इसको अच्छे से पढ़ते हैं, कौन से यूजफुल है कौन से हार्मफुल है। ठीक है, तो सबसे पहले आता है माइक्रोब्स एंड माइक्रोबायोलॉजी। अब माइक्रोब्स मतलब क्या होता है, माइक्रोबायोलॉजी मतलब क्या होता है, देखो भाई ध्यान लेते हैं। माइक्रोबायोलॉजी यानी कि क्या होता है, study of the biology of micro organism. तो देखो भाई इसके वर्ड में ही छिपा हुआ है। माइक्रो का मतलब क्या होता है भाई, चलो एक बार मुझे चेंज करने दो थोड़ा सा। चलो मायक्रोचा म्हणजे काय होतंय, मायक्रो म्हणजे एकदम माइन्यूट, बरोबर आहे। माइक्रो म्हणजे एकदम माइन्यूट। लॉजी मतलब क्या होता है भाई, स्टडी होता है। ठीक है, ठीक है, मतलब यहां पर देखो, और बायो मतलब क्या होता है, लिविंग, या फिर उनके क्या प्रोसेस, जो क्यों जो कुछ भी होगी, मेटाबॉलिक प्रोसेस या कुछ भी बोलो, ठीक है, मेटाबॉलिक प्रोसेस, ठीक है, कुछ भी बोल लो, ठीक है। तो देखो यहां पर क्या हो रहा है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म की जो बायोलॉजी है, मतलब उनके जो कुछ भी प्रोसेस हो गए, वो कैसे जिंदा है, क्या जिंदा है, उसकी स्टडी यानी कि माइक्रोबायोलॉजी। तो देखो यहां पर क्या बोल रहा है, study of the biology of micro organism is called as a microbiology, it's called as a microbiology. अब ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म मतलब क्या होते हैं, माइक्रोब्स। अब ये माइक्रोब्स क्या होते हैं सर, तो माइक्रोब्स देखो क्या होते हैं बच्चा, the extremely small living thing which can not see with our naked eyes is called as a microbes. ऐसी चीज, ऐसे लिविंग थिंग जो हमारे नेकेड आईज यानी कि आपल्या उघड्या डोळ्यांनी आपण त्याला बघू शकणार नाही, असे एकदम extreme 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 small living thing, त्यालाच म्हणतात माइक्रोब्स। त्यालाच काय म्हणतात, माइक्रोब्स। तो भाई टाइप्स कितने हैं, देखो कुछ कुछ जो है माइक्रोब जो है वो हार्मफुल होते हैं, तो कुछ कुछ जो है वो यूजफुल होते हैं। कुछ कुछ क्या होता है हार्मफुल, हार्मफुल देखो भाई वो रो रहा है, और कुछ कुछ क्या होते हैं यूजफुल होते हैं, जिसके वजह से हमें क्या मिलती है, जिसको खाने के वजह, वो उसके बने हुए प्रोडक्ट खाने की वजह से या फिर उसको ही माइक्रोब्स को ही खाने की वजह से हमारे क्या होता है, मतलब हमारी बॉडी अच्छी रहती है, यानी कि हम खुश रहते हैं। तो useful microbes कौन से कौन से हैं, फॉर एग्जाम्पल लैक्टोबैसिलाई, लैक्टोबैसिलाई, ठीक है, राइजोबियम है भाई, राइजोबियम है, ये भी हमारा एक बैक्टीरिया है। उसी के साथ ये फंगस है, ईस्ट, ये भी क्या है हमारे लिए useful microbes है। और उसी जगह हम देखें तो कुछ कुछ harmful microbes भी होते हैं, जिसके वजह से हमें कोई ना कोई तो भी डिसीज हो जाएगा, कुछ ना कुछ तो भी हमारे बॉडी में क्या आ जाएगा भाई, फर्क आ जाएगा। वो कौन से होते हैं, वो होते हैं harmful microbes. तो वो कौन से हो गए भाई, क्लोस्ट्रीडियम, क्लॉस्ट्रीडियम समझ लो। उसी के साथ क्या है, और कौन से सभी वायरसेस है, वायरसेस है, बराबर है, बहुत सारे वायरसेस है। ये भी क्या करते हैं, हमें हार्म पहुंचाते हैं। उसी के साथ कुछ कुछ प्रोटोजोआ भी होते हैं, प्रोटोजोआ, ठीक है, ये भी क्या करते हैं, हमें हार्म पहुंचाते हैं। इसलिए हमें इनको क्या कहेंगे, इनको कहेंगे हम HARMFUL MICROBES। ठीक है बच्चा, बहुत बढ़िया। चलो तर आता आपण सुरुवात करूया मेन। आता हा तर थोडाफार मी इंट्रोडक्टरी पार्ट तुम्हाला सांगितलं, आता आपण मेन टॉपिकला सुरुवात करू, ते म्हणजे USEFUL MICRO ORGANISM। यहां पर यूज नहीं है, यहां पर चाहिए USEFUL Micro Organism। क्या चाहिए भाई? USEFUL Micro Organism। ठीक है, तो सबसे पहले जो आपको बुक में दिया गया है वो है एक बैक्टीरिया जिसका नाम है लैक्टोबैसिला। लैक्टोबैसिला क्या है भाई? लैक्टोबैसिला है अपना एक बैक्टीरिया, ठीक है, ये क्या है हमारा एक बैक्टीरिया है। चलो भाई अब इसको पढ़ते हैं। तर लॅक्टोबॅसिलसचा शेप कसा असतो, लॅक्टोबॅसिलाचा शेप कसा असतो, शेप बघा, shape it is a rectangular rod shape of bacteria. It is a rectangular, देखो भाई यहां पर क्या हो रहा है, ये रेक्टेंगुलर है, ठीक है, और उसी के साथ ये जो पेन जैसे दिख रहा है आपको गोल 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 रॉड टाइप, उस रॉड टाइप में क्या होता है, अगर ऐसे देखोगे तो आपको रेक्टेंगुलर दिखेगा, और ये कैसा है, ऐसे रॉड है, तो ये क्या है, rectangular rod shape of bacteria. कौन सा है, रेक्टेंगुलर रॉड शेप बैक्टीरिया, इस तरह से वो आपको दिखेगा लैक्टोबैसिलस, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। अब इसको जब ये एनर्जी लगती है, जैसे हमें ह्यूमन में जब एनर्जी लगती है तो हम रेस्पिरेशन करते हैं, रेस्पिरेशन से ऑक्सीजन अंदर लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। ये क्या हो गए भाई, ये हो गई ब्रीदिंग, रेस्पिरेशन नहीं है, ठीक है, समझ लो, breathing is a part of respiration, ठीक है बच्चों। तो हम परफॉर्म करते हैं एरोबिक रेस्पिरेशन। एरोबिक रेस्पिरेशन मतलब in the presence of oxygen. Respiration, the process of respiration which takes place in the presence of oxygen, मतलब प्राणवायु के प्रेजेंस में अगर रेस्पिरेशन हो रहा है तो उसे क्या कहेंगे, उससे हम कहेंगे एरोबिक रेस्पिरेशन। एवढी गोष्ट क्लिअर आहे, एकदम बरोबर आहे, ठीक आहे। तर तशाच प्रकारे आता आपण रेस्पिरेशन करतो एरोबिक रेस्पिरेशन, तर आपल्याला सर्टन अमाऊंट ऑफ एटीपीज बाहेर निघतात, म्हणजे आपल्याला एनर्जी भेटते, बरोबर आहे। त्याच प्रकारे हे जे लॅक्टोबॅसिला आहे ते परफॉर्म करतात एनारोबिक रेस्पिरेशन। कौन सा करते हैं भाई, ये करते हैं एनारोबिक रेस्पिरेशन। एनारोबिक रेस्पिरेशन दिख रहा है क्या बच्चों? नहीं भाई, ये तो नहीं दिख रहा है, तो इसके लिए हमें कुछ अलग सा कलर लेना होगा। चलो व्हाइट ले लेते हैं, ठीक है। ये क्या परफॉर्म करता है, ये करता है एनारोबिक रेस्पिरेशन परफॉर्म करता है। अब एनारोबिक रेस्पिरेशन मतलब क्या भाई, एरोबिक के अपोजिट, मतलब, मतलब क्या, मतलब क्या कि रेस्पिरेशन परफॉर्म करेगा in the absence of oxygen, in the absence of oxygen, समझ रहे हो? ये रेस्पिरेशन परफॉर्म करेगा in the absence of oxygen और उसके वजह से क्या होगा, इसको सर्टेन अमाउंट ऑफ एनर्जी यानी कि एटीपी इसको मिलता जाएगा और ये अपनी जीवन की जो प्रोसेस है ये आराम से जी पाएगा। उसके लिए उतना ही अमाउंट ऑफ एनर्जी सफिशिएंट है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। तो अभी ये तो हो गया कि मैंने आपको इसके बैक्टीरिया के शेप के बारे में बता और इस किस तरह से ये सर्वाइव करता है for, by performing the anaerobic type of respiration, ठीक है, फॉर द एनर्जी प्रोडक्शन। चलो ठीक है, आता बघूया की या लॅक्टोबॅसिलसचा यूज काय, याला आपण युजफुल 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 बॅक्टेरिया का बरं म्हणतो, इसके पीछे का रीजन क्या है, कौन से कौन से यूजेस, मतलब कौन से कौन से, आ, इसके फायदे हैं जिसके वजह से ह्यूमन जो है अच्छे से रह पाता है, उसके लिए यूजफुल है बैक्टीरिया। चलो सबसे पहले देख लेते हैं कि various milk product, various milk product like yogurt, butter milk, ghee, cheese, shrikhand etcetera can be obtained by fermentation of milk, can be obtained by fermentation of milk. तो भाई आपने कई बार देखा होगा, आपने कई बार देखा होगा कि आपकी मम्मी जो है, आपकी मम्मी जो है, मम्मी ने क्या कर लिया, हर रोज आपके घर में जो है दो-दो लीटर दूध आता है, हर रोज आपके घर में दो-दो लीटर दूध आता है। लेकिन, लेकिन क्या हो गया कि एक दिन जो है मम्मी ने खाली एक, आ, क्या किया, एक ही लीटर दूध यूज किया। आपके सबने मिलकर जो है खाली एक लीटर दूध यूज किया और एक लीटर दूध जो है फ्रिज में बच गया। तो देखो यहां पर मैं ड्रॉ करता हूं, ठीक है, तो ये क्या हो गया हमारा भाई, एक लीटर दूध जो बचा है, ठीक है, एक लीटर क्या बचा है भाई, एक लीटर बचा है दूध, ठीक है। तो यहां पर ये दूध आ गया, ठीक है, यहां पर क्या आ गया, ये आ गया पूरा का पूरा, यहां पर देखो, यहां पर एक लीटर दूध आ गया। थोड़ा सा काला दिख रहा होगा लेकिन भाई सपोर्ट कर लो, ठीक है, दूध को आप बस समझ लो, ठीक है, एक लीटर ये दूध बच गया, ठीक है। तब आपके मन में भी सवाल आया होगा कि क्या मम्मी, क्या मम्मी ये एक लीटर दूध अगले दिन यूज करेगी, क्या मम्मी यही एक लीटर दूध हमें अगले दिन भी पीने को देगी या फिर क्या करेगी? तो मम्मी क्या करती है, मम्मी कटोरी में कुछ तो भी एक चीज लाती है। कटोरी में क्या लाती है, एक कोई तो भी थिंग होती है जिसमें क्या होता है, white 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 colour का कुछ तो भी मटेरियल होता है, वो होता है आपका दही, बराबर। आपका दही मतलब आपका दही नहीं, बस आपका मतलब आपको जो पसंद है दही, वो दही वहां, वहां पर होता है। क्या होता है देखो भाई, एक लीटर दूध बचा है, अब मम्मी क्या करती है, कटोरी भर दही लाती है और वो दही इस दूध में डाल देती है। तो समझ लो यहां पर ये कटोरी भर जो दही लाया था वो दही मम्मी ने इस दूध में डाल दिया। अब आपके मन में सवाल आया होगा कि ये क्यों डाला होगा मम्मी ने, और आप उसी सवाल के साथ आप जो है सो गए रात भर, और सुबह उठ के जब देखा तो इस दूध का दही बना हुआ था, इस दूध का दही बना हुआ था। आता असं का बरं झालं मम्मीने याला हे का बरं टाकलं? तर मम्मीने जो दही याच्यामध्ये दुधामध्ये जो टाकला आहे याला म्हणतात इनॉकुलंट, इनॉकुलंट, इनॉकुलंट। तो भाई देख लो क्यों हुआ ऐसे, दूध का दही क्यों बना? जो पतला सा हमारा लिक्विड सा दूध था उसका जाड़ा सा घट्ट घट्ट सा एकदम दही का बरं बनला? तर बघा याच्या मागचा रीजन काय। तो भाई ये जो दूध होता है, ये जो दूध होता है इसमें होती है एक शुगर, इसमें होती है एक शुगर जिसका नाम है लैक्टोज शुगर, जिसका नाम क्या है? लैक्टोज शुगर, ठीक है। क्या होती है? इसमें एक शुगर होती है जिसका नाम है लैक्टोज शुगर, और उसी के साथ इसमें एक प्रोटीन भी पाया जाता है। ये जो दूध है, दूध में एक प्रोटीन भी होता है जिसका नाम क्या है? केसिन। जिसका नाम क्या है भाई? जिसका नाम है केसिन, ठीक है, जिसका नाम, जिसका नाम है केसिन, ठीक है। केसिन भी एक प्रोटीन पाया जाता है, ठीक। तर बघा आता काय होतं, जेव्हा मम्मीने हा इनॉक्युलंट म्हणजे थोडासा कटोरीभर दही याच्यामध्ये टाकलं तेव्हा काय झालं की रात्रभर याच्यामध्ये, अ, रात्रभर ठेवून दिले याला, आणि दुसऱ्या दिवशी जेव्हा तुम्ही बघितलं तर हा लिक्विड झालेला, लिक्विड लिक्विड असलेला दूध पूर्णपणे घट्ट घट्ट असा दह्यामध्ये कन्वर्ट झाला होता. जस्ट बिकॉज ऑफ ये जो इनोकुलेंट मम्मी ने डाला था इसमें होते हैं बैक्टीरिया. कौन सा बैक्टीरिया होगा भाई? इसमें होता है एक बैक्टीरिया जिसका नाम है लैक्टोबैसिलाई, लैक्टोबैसिलाई, ठीक है, इसका नाम है लैक्टोबैसिलाई. अब देखो लैक्टोबैसिलाई है तो क्या हुआ, तो लैक्टोबैसिलाई क्या करेगा, लैक्टोबैसिलाई जो है एक के दो, दो के तीन, तीन के चार, मतलब ऐसे ऐसे बढ़ते जाएगा, आपका पॉपुलेशन बढ़ते जा, बढ़ाते जाएगा, ठीक है। अब इतना पॉपुलेशन बढ़ जाएगा, उसी के साथ जब बैक्टीरिया एक का दो हो रहा है, दो के चार हो रहे हैं, तो उसको क्या लगेगी भाई, एनर्जी लगेगी. तो जब एनर्जी लगेगी तब वो एनर्जी कहां से लेगा भाई, ये ल-, जो आपको ल-, लैक्टोज शुगर जो दिख रही है, इस लैक्टोज शुगर का क्या करेगा भाई, वो ब्रेक डाउन करेगा. इस लैक्टोज शुगर का क्या करेगा भाई, वो ब्रेक डाउन करेगा. अब ब्रेक डाउन कैसे करेगा ये देख लो. ये जो लैक्टोज शुगर है, लैक्टोज शुगर, ठीक है, लैक्टोज शुगर पे क्या होगा, ये लैक्टोबैसिलाई, ये लैक्टोबैसिलाई क्या करेंगे, उसको तोड़ेंगे, और जब ये तोड़ेगा तब क्या निकलेगा भाई, तब यहां से निकलेगा, तब यहां से निकलेगा <clears throat> lactic acid, lactic acid plus energy, lactic acid plus energy. तो भाई ये जो एनर्जी है वो कौन यूज करेगा, वो यूज करेगा हमारा ये प्यारा सा बैक्टीरिया. ये एनर्जी तो कौन यूज करेगा, हमारा लैक्टोबैसिलाई यूज कर लिया, लेकिन ये जो लैक्टिक एसिड है फिर वो क्या करेगा, ये लैक्टिक एसिड करता है इस केसिन का जो आराम से, अभी प्रोटीन क्या है भाई, long chain of amino acid. ये देखो एक अमाइनो एसिड इसको कनेक्टेड है दूसरा अमाइनो एसिड, इसको कनेक्टेड है तीसरा अमाइनो एसिड, इसको कनेक्टेड है चौथा अमाइनो एसिड। ऐसे अमाइनो एसिड की क्या होती है, एन मतलब नंबर ऑफ अमाइनो एसिड। ऐसे अमाइनो एसिड एक दूसरे को जोड़ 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 के क्या बनता है भाई, प्रोटीन बनता है। तो देखो क्या हो रहा है कि ये जो दूध है, दूध में क्या है, केसिन है। तो ये जब इसमें कुछ को, कोई भी लैक्टिक एसिड तैयार नहीं था इस दूध में, तब ये प्रोटीन कैसा था, केसिन ऐसे आराम से एकदम फैला हुआ था, एकदम निवांत असा बसलेला होता, बरोबर आहे, एकदम असा आराम से बसलेला होता। पण जेव्हा लॅक्टिक ऍसिड तयार झाला त्यामुळे काय झालं कि ये जो केसिन है वो धीरे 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 ऐसे क्या हो रहा था, वो धीरे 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 कोयागुलेट होने लगा। अब ये सारा का सारा फैला हुआ केसिन जो है धीरे धीरे कोयागुलेट होने लगा। इसके वजह से क्या हुआ, जो लिक्विड लिक्विड मिल्क था वो कन्वर्ट हो गया सॉलिड, मतलब सेमी सॉलिड दही में। समझ रहे हो किसके वजह से, क्योंकि लैक्टिक एसिड तैयार हुआ और उसके वजह से क्या हुआ, एक जो केसिन प्रोटीन है वो क्या हो गया, वो पूरा का पूरा अपना ऐसे कॉन्ट्रैक्ट हो गया, इतना समझ लो। और वो जो कॉन्ट्रैक्ट होता है उसको ही हम कहते हैं कोयागुलेशन। उसको क्या कहते हैं हम, coagulation. Coagulation of milk protein जो है केसिन, उसका होने की वजह से ये जो दूध जो था लिक्विड लिक्विड वो कैसे हो गया, पूरा का पूरा कोयागुलेट हो गया। समझ रहे हो? तो यहां पर लैक्टोज शुगर पर कौन एक्ट हुआ, लैक्टोबैसिलाई हुआ, उसकी वजह से क्या हुआ, लैक्टिक एसिड प्लस एनर्जी तैयार हुई। एनर्जी तो लैक्टोबैसिलाई ने ले ली, फिर ये बचा लैक्टिक एसिड, तो लैक्टिक एसिड ने क्या कर दिया, जो मिल्क प्रोटीन था हमारा केसिन उसको क्या कर दिया भाई, कोयागुलेट कर दिया। तो ये लैक्टोबैसिलाई कौन से टाइप का, अ, रेस्पिरेशन परफॉर्म कर रहा है, एनारोबिक रेस्पिरेशन। उसमें भी क्या कर रहा है ये, lactic acid fermentation, lactic acid fermentation, lactic acid fermentation ये क्या कर रहा है, परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। इसकी वजह से क्या है, लैक्टोज शुगर टूटकर लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो गया और लैक्टिक एसिड ने क्या किया, केसिन को भाई खींच दिया ऐसे, और खींचने की वजह से क्या हो गया, ये जो केसिन, ये दूध जो था वो गाढ़े दही में क्या हो गया, कन्वर्ट हो गया। समझ रहे हो? इस तरह से होता है दूध का प्रोडक्ट, सॉरी, आ, हमारे योगर्ट का प्रोडक्शन, ठीक है। और उसी से क्या बनता है भाई, योगर्ट बना, उसको ही हमने दबा दिया तो उससे क्या बना भाई, श्रीखंड बना। चीज भी इसी तरह से बनता है, चीज के प्रोडक्शन में भी इस तरह से यूज होता है, घी के प्रोडक्शन में भी इसी तरह से लैक्टोबैसिलाई का यूज होता है। तो बताओ भाई, इस बैक्टीरिया ने हमें यहां पर हेल्प करी या नहीं करी, बराबर है, समझ रहे हो? तो भाई ये क्या है, ये है हमारे लिए यूजफुल बैक्टीरिया। चलो अब नेक्स्ट यूज देख लेते हैं। नेक्स्ट यूज क्या है, lactobacilli fermentation is useful for large scale production of cider, cocoa, pickles of vegetable. तो साइडर किससे बनता है भाई, ये बनता है हमारे एप्पल से।
ये किससे बनता है? हमारे एप्पल के। एप्पल को है जो क्या उसका फर्मेंटेशन किया जाता है और फर्मेंटेशन करने के बाद क्या बनता है? हमारा साइडर बनता है। उसी के साथ ये कोकोवा, कोकोवा क्या होता है? आपने कॉफी, कॉफी पी होगी वो बहुत बार, ठीक है। तो कॉफी के क्या होते हैं? बीन्स होते हैं। तो उस बीन्स के ऊपर कवरिंग होती है, कोटिंग होती है, तो उसको निकालने के लिए किसका यूज किया जाता है? लैक्टोबैसिलाई बैक्टीरिया का यूज किया जाता है, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। उसी के साथ पिकल्स ऑफ वेजिटेबल्स, वेजिटेबल्स के जो पिकल्स बनते हैं उसमें भी क्या किया जाता है? लैक्टोबैसिलाई का यूज किया जाता है फर्मेंटेशन के लिए। बहुत बढ़िया। चला मस्तपैकी आपण दोन यूज बघितला। आता तिसरा यूज बघूयात काय आहे। Lactobacilli and some other useful microbes takes together are use to treat abdominal discomfort. तो भाई ये हमारा अब्दू है, बेचारा दुखी है। अब दुखी क्यों है? क्योंकि इसने खा लिया बुर्गिर। अब बुर्गिर जब इसने खा लिया तो क्या हो गया, इसके पेट में जो है डिस्कम्फर्ट होने लगा, इसके पेट में दर्द होने लगा। अब ये दर्द क्यों हुआ भाई? क्योंकि इसने कुछ तो भी ऐसी चीज खा ली क्यों इसके फिर इसके पेट में जो है क्या होने लगा, इसके पेट में जो है पूरे के पूरे हार्मफुल बैक्टीरिया बढ़ने लगे, जिसके वजह से क्या हुआ, इसको एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट हुआ, इसके पेट में दर्द होने लगा। तो भाई ने फिर कोई तो भी ऐसी चीज खा ली जिसके वजह से क्या हो गया, ये जो भाई खुश हो गया और इसने हार्ट वार्ट बनाना शुरू कर दिया, ठीक है। ये क्या हो गया, इसका जो एब्डोमिनल पेन था वो पूरा का पूरा कैसे हो गया, वो पूरा रिलीफ मिल गया। अब इसने ऐसी कौन सी चीज खाई होगी कि जिसके वजह से है इसका एब्डोमिनल पेन पूरा निकल गया? इसने खाया था भाई प्रोबायोटिक, प्रोबायोटिक। अब ये प्रोबायोटिक क्या होता है? Probiotic is nothing but the active bacteria. Active bacteria क्या होते हैं? प्रोबायोटिक। प्रोबायोटिक होते हैं active bacteria, living bacteria, active bacteria होते हैं किसके अंदर? प्रोबायोटिक के अंदर, ठीक है। तो उसमें कौन से हो गए? ये लैक्टोबैसिलाई भी हो गए और सम अदर बैक्टीरिया भी होते हैं, ये प्रोबायोटिक में होते हैं। तो ये प्रोबायोटिक क्या करता है, यहां पर इसके पेट में जो हार्मफुल बैक्टीरिया क्या हो रहे थे, ग्रो हो रहे थे, उसको मारने का काम कौन करते हैं? ये हमारे useful bacteria, for example lactobacilli, जो कि होते हैं प्रोबायोटिक में। और फिर ये जब हम खा लेते हैं तो ये हार्मफुल बैक्टीरिया को क्या कर देते हैं, हार्मफुल बैक्टीरिया को पूरे के पूरे मार देते हैं और अच्छे बैक्टीरिया की क्या होते हैं पेट में भाई एक के दो, दो के चार, चार के आठ, आठ के सोलह, ऐसे बढ़ते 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 जाते हैं और अपना पूरा का पूरा एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट जो है वो निकल जाता है। समझ रहे हो? इस तरह से एक यूज होता है। नेक्स्ट देखते हैं, leavened fodder offered to domestic cattle like cow and buffalo is fodder fermented with the help of लैक्टोबैसिलस। तो देखो यहाँ पर हमारी काऊ है, ठीक है, जो क्या है हमारी डोमेस्टिक एनिमल है। क्या बोल रही है भाई? हाय बोल रही है सबको, ठीक है, तो बोलो सब लोग हाय, ठीक है। उसी के साथ बड़े ही स्वैग में बैठे हैं हमारे ये बफेलो, ठीक है। अब आप देख पा रहे होगे तो ये क्या है, हमारे डोमेस्टिक एनिमल है, ठीक है। तो इनके जो, इनको जो हम खाना देते हैं उसको कहते हैं हम फॉडर। तो उस फॉडर में भी, उस फॉडर का फर्मेंटेशन करने के लिए हम क्या ऐड करते हैं, उसमें ऐड करते हैं लैक्टोबैसिलस। त्यामध्ये आपण काय ऍड करतो, त्यामध्ये करतो ऍड आपण लॅक्टोबॅसिलाय। आणि फर्मेंटेड जेव्हा ते फूड खातात त्यांच्यामुळे काय होणार, इनको भी एब्डोमेन है भाई, इनके एब्डोमेन में भी क्या होते होंगे, हार्मफुल बैक्टीरिया ग्रो होते होंगे, तो उनको ये फर्मेंटेड फूड खाने के वजह से क्या होगा, तो वो भी जो है हार्मफुल बैक्टीरिया निकल जाएंगे, ठीक है। मतलब इनका पेट कैसे रहेगा भाई, एकदम साफ रहेगा। उसी के साथ इनका जो मिल्क प्रोडक्शन का जो है रेट भी क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। अमाउंट ऑफ मतलब मिल्क प्रोडक्शन है इनका क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि इन्होंने फर्मेंटेड फॉडर खा लिया। तो इसमें भी क्या हो गया भाई, इसका लैक्टोबैसिलाई का हमने यूज देख लिया, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं, the lactobacilli fermentation process is used to make wines and some type of breads. तो भाई वाइन प्रोडक्शन में और ब्रेड प्रोडक्शन में भी क्या होता है, लैक्टोबैसिलाई का यूज किया जाता है, ठीक है। चलो तो ये सारे की सारी यूजेस हमने देख ली, इनको समझ लिए। चलो नेक्स्ट देखते हैं, अभी लैक्टोबैसिलाई खत्म हो गया, अब आते हैं राइजोबियम पर। अब आते हैं राइजोबियम। तो राइजोबियम भी क्या है, राइजोबियम भी हमारा है बैक्टीरिया। राइजोबियम भी क्या है हमारा, बैक्टीरिया। तो भाई ये जो बैक्टीरिया है ना, ये रिलेशनशिप में है, ये किसी के प्यार में है, ये किसी के साथ रिलेशनशिप में है, किसके साथ है वो अभी देख लेंगे, ठीक है। तो ये किस टाइप की रिलेशनशिप में है, ये है सिम्बायोटिक टाइप ऑफ रिलेशनशिप में, ठीक है। इट लिव्स सिम्बायोटिक रिलेशनशिप। अब ये सिम्बायोटिक रिलेशनशिप मतलब क्या होता है, ये जिस किसी भी पार्टनर के साथ रहता है, समझ लो ये राइजोबियम है, ये इसका पार्टनर है, तो ये राइजोबियम इस पार्टनर को कुछ चीजें करने में हेल्प करेगा और ये पार्टनर क्या करेगा, राइजोबियम को किसी और चीज में हेल्प करेगा। तो ये एक दूसरे के साथ क्या कर रहे हैं, हेल्प करके रह रहे हैं, तो उसको ही कहते हैं हम सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, ठीक है। उसको क्या कहेंगे हम, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप। किसके साथ रहता है, विथ लेग्युमिनस प्लांट। अब लेग्युमिनस प्लांट म्हणजे काय, लेग्युमिनस प्लांट म्हणजे असे प्लांट जे काय करतात, शेंगा तयार करतात, बरोबर आहे, शेंगा, वाटाण्याच्या शेंगा, चवळीच्या शेंगा, हे काय झाले, हे झाले सर्व लेग्युमिनस प्लांट्स, ठीक है, ठीक है। Like beans, sweet pea, soybean. अब बीन्स तो पता होगा आपको, ठीक है। उसी के साथ स्वीट पी मतलब अपना वटाना, और उसी के साथ सोयाबीन के जो चंक आप खाते होगे, आप सोयाबीन डायरेक्टली नहीं खाते लेकिन सोयाबीन के चंक खाते होगे आप, सोयाबीनच्या वड्या म्हणतो आपण त्याला, त्याच्यासोबत आपण खातो, ठीक आहे। तर या प्लांटवर काय असतात, या प्लांट सोबत हे सिम्बायोटिक रिलेशनशिप मध्ये असतात. आता प्लांटमध्ये राहतील कुठे हे, काय अ, पानावर राहतील, काय फुलावर राहतील की कुठं राहतील? हे हे असतात काय, it lives in a root of leguminous plant. देखो क्या होता है, root of leguminous plant by forming nodules on it. तो भाई ये रूट है लेग्यूमिनस प्लांट के, उनके रूट पर यहां पर देखो, यहां पर एक, यहां पर एक, यहां पर एक, यहां पर एक, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, भाई ये रूट्स जो है, रूट्स पे ऐसे छोटे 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 नूडल्स बनाकर उसमें ये बैक्टीरिया रहते हैं, उसमें ये बैक्टीरिया रहते हैं। अब क्यों रहते हैं वो देख लेंगे, ठीक है। Leguminous plant produce beans and pulse which are rich in protein. तो लेग्यूमिनस प्लांट क्या करते हैं भाई, सीड्स बनाते हैं, बराबर है, बीन्स एंड पल्स बनाते हैं। वो कैसे होते हैं, बहुत न्यूट्रिशियस होते हैं, मतलब उनमें प्रोटीन का कंटेंट बहुत होता है। तर आपल्याला माहिती आहे प्रोटीन बनला कशाचा असतो, प्रोटीन मध्ये काय असतात, कार्बन पण लागतो, हायड्रोजन पण लागतो आणि नायट्रोजन पण लागतो प्रोटीनला बनण्यासाठी। अमायनो ऍसिडचं जर तुम्ही स्ट्रक्चर बघितलं तर त्या स्ट्रक्चरमध्ये तुम्हाला कार्बन, हायड्रोजन आणि नायट्रोजन तुम्हाला दिसून पडेल, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। तो देखो क्या होता है कि जो प्लांट जो है वो कार्बन तो आराम से ले लेगा, वो कार्बन क्या नेचर से जो आराम से बन लेगा, वो फूड सिंथेसिस करता है तब क्या बनता है, उसमें कार्बोहाइड्रेट वार्बोहाइड्रेट बनते हैं, उसमें क्या होता है, कार्बन होता है, प्रेजेंट होता है, ठीक है। उसी के साथ वो नेचर से क्या कर रहा है, नेचर से लेगा, वाटर से लेगा, हाइड्रोजन उसके अंदर आ जाएगा। लेकिन हमें पता है कि नेचर में जो है 78% नाइट्रोजन प्रेजेंट है। नेचर में, एटमॉस्फेयर में 78% पूरे के पूरे अगर हम गैसेस देखें उसमें 78% कंट्रीब्यूशन है नाइट्रोजन का, लेकिन 1% भी नाइट्रोजन प्लांट जो है डायरेक्टली नहीं ले सकता, पॉसिबल ही नहीं है भाई। फ्री नाइट्रोजन डायरेक्टली एटमॉस्फेयर से प्लांट नहीं ले सकता। अब उसको प्रोटीन तो बनाना है भाई, उसने कार्बन ले लिया, हाइड्रोजन ले लिया, लेकिन नाइट्रोजन लेगा कैसे? नाइट्रोजन एटमॉस्फेयर में है लेकिन वो डायरेक्टली नहीं ले सकता। तो वो ही एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन प्लांट के अंदर डालने के लिए कौन हेल्प करता है? वो होता है हमारा बैक्टीरिया, जिसका नाम है राइजोबियम, जिसका नाम है राइजोबियम। अब ये किस तरह से हेल्प करता है वो देख ले। Rhizobium helps to fix the atmospheric nitrogen into nitrate and nitrite by the process of nitrogen fixation. तो देखो भाई, देखो क्या होता है, नाइट्रेट मतलब क्या होता है, देखो नाइट्रेट, नाइट्रेट यानी क्या होता है NO3, ठीक है। नाइट्राइट मतलब क्या होता है, नाइट्राइट, नाइट्राइट मतलब होता है हमारा NO2, ठीक है। तो ये डायरेक्टली नाइट्रोजन तो प्लांट के अंदर जा नहीं सकता, ये जो एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन प्रेजेंट है वो डायरेक्टली प्लांट के अंदर तो जा नहीं सकता, तो इसको पहले कन्वर्ट किया जाता है किसमें, नाइट्रेट और नाइट्राइट में। इसको पहले कन्वर्ट किया जाता है नाइट्रेट और नाइट्राइट में। और ये कौन करता है, ये करता है भाई हमारा बैक्टीरिया राइजोबियम।
कोण करतो? बॅक्टेरिया रायझोबियम कन्वर्ट करतो फ्री लिव्हिंग, अ, फ्री नायट्रोजनला, ऍटमॉस्फेरिक नायट्रोजनला नायट्रेट आणि नायट्राइटमध्ये. मग हे जे कंपाऊंड आहेत नायट्रेट अँड नायट्राइट हे प्लांट आपल्या आतमध्ये घेतो आणि मग त्यापासून काय होतं, प्रोटीन आपला बनवता येतो. तो समझ रहे हो कि राइजोबियम किस तरह से हेल्प करता है भाई. ये एटमॉस्फेरिक फ्री, अ, नाइट्रोजन को किस में कन्वर्ट करेगा, नाइट्रेट और नाइट्राइट में. और फिर ये जो मॉलिक्यूल्स है, ये जो कंपाउंड है, ये फिर किस में जाएगा, ये जाएगा, अ, प्लांट के अंदर, प्लांट उसको यूटिलाइज कर पाएगा. ठीक है, तो ये है हमारा राइजोबियम, ये है हमारा राइजोबियम बैक्टीरिया, कुछ इस तरह से दिखता है. ठीक है, नोड्यूल फॉर्मेशन करता है. अब राइजोबियम ने तो भाई हेल्प कर दी, राइजोबियम ने तो अपना काम कर दिया कि नाइट्रोजन जो था एटमॉस्फेयर में उसको लेकर उसको नाइट्रेट और नाइट्राइट में कन्वर्ट कर कर प्लांट तक पहुंचा दिया. उसने अपना काम कर दिया, उसने अपनी जिम्मेदारी दोस्त के नाते उसने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी. अब इसको प्लांट क्या देगा भाई, इसको प्लांट क्या देगा? अब मुझे बताओ, ये बैक्टीरिया है मतलब क्या है, ये लिविंग है. अब लिविंग है तो इसको एनर्जी तो चाहिए होगी, इसको कुछ तो भी पेट भरने के लिए चाहिए होगा या नहीं भाई? जिंदा है तो कुछ तो खाएगा, तो ये क्या खाएगा? Rhizobium get the carbohydrate from the plant. तो राइजोबियम जो इतनी बड़ी हेल्प कर रहा है लेग्यूमिनस प्लांट की, उसके बदले वो क्या लेगा? वो लेगा कार्बोहाइड्रेट. किसके थ्रू? लेग्यूमिनस प्लांट के थ्रू. क्या करेगा ये जो लेग्यूमिनस प्लांट है, इसके मतलब इसने नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करी तो उसके मोबद त्या, त्याच्या मोबदल्यात काय घेणार तो, त्यांच्या मोबदल्यात घेणार कार्बोहायड्रेट आणि त्याच्यामुळे आपला पोट भरणार आणि तो जिवंत राहणार. ठीक है भाई, तो किस तरह से नोडुल फॉर्मेशन होता है ये देखो, ये हो गया रूट, ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा रूट, किसका, लेगुमिनस प्लांट का. तो इस पर इस तरह से एक नोड्यूल बनता है और इस नोड्यूल में आपको दिख रहे होंगे यहां पर red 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 dot, तो ये क्या है, ये है हमारे राइजोबियम. तो भाई राइजोबियम को क्या मिल गई, मिलने की, यहां पर जीने के लिए जगह मिल गई, रहने के लिए जगह मिल गई, बराबर है. और उसी के साथ रहने के लिए जगह तो मिल गई और ये कार्बोहाइड्रेट फिक्स से, मतलब कार्बोहाइड्रेट खाने के लिए इसको भी ये कहां से, रूट से यहां पर उसको मिल गया. समझ रहे हो भाई, बहुत बढ़िया. चला नेक्स्ट बघूयात आता. आता झाले आपण बॅक्टेरिया बघितले, कुठलं, लॅक्टोबॅसिला आणि आपण काय बघितलं होतं, राइजोबियम. अब देखते हैं हम एक फंगस के बारे में जिसका नाम है ईस्ट. तो ईस्ट क्या है भाई, ईस्ट है एक फंगस. ईस्ट क्या है भाई, ये है एक फंगस. तो चलो ईस्ट के बारे में जान लेते हैं तुरंत, पटापट, जल्दी से जल्दी. It is a unicellular fungus. तो ये कैसा है भाई, यूनिसेलुलर. यूनिसेलुलर मतलब खाली एक सेल से बना होगा, यूनिसेलुलर फंगस. ठीक है, विथ 1500 डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज. कितने हैं भाई इसके, पंद्रह सौ अलग अलग स्पीसीज है, समझ रहे हो? पंद्रह सौ क्या है, अलग अलग इसके स्पीसीज है, समझ रहे हो? चलो, तो ये कैसा है, यूनिसेल्युलर फंगस है, ठीक है। It is a eukaryotic cell, ये क्या है, यूकैरियोटिक सेल है, ठीक है। न्यूट्रिशन कैसा है, हेटेरोट्रॉपिक। ये क्या है, न्यूट्रिशन कैसा है इसका, हेटेरोट्रॉपिक है, ठीक है। जो भी कार्बन कंटेनिंग होगा उसको खाकर ये अपना क्या करता है भाई, ये मतलब जैसे कि कार्बोहाइड्रेट को खाकर ये क्या करता है, अपना गुजारा कर ला-, कर लेता है। तो क्या खाता है ये, कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, बहुत बढ़िया, अपना पेट पालन लेता है, ठीक है। तो ये कार्बोहाइड्रेट किस किधर से भी मिले ये क्या कर लेगा, अपना गुजारा कर लेगा, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। रिप्रोडक्शन कैसा है, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, और उसमें भी कैसा है भाई, बडिंग के थ्रू। अब बडिंग के थ्रू कैसा होता है, चलो मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। तो ये क्या है भाई, ये है अपना यूनिसेलुलर फंगस, ठीक है। ये क्या है, यूनिसेलुलर मतलब एक ही सेल से बनाओ। यहां पर दिख रहे होगे आपको, ये देखो यूनिसेलुलर फंगस, ये देखो यहां पर ये एक ये फंगस है, ये एक है, ये है एक, ये है एक, ऐसे यहां पर बहुत सारे आपको थाउजेंड एंड मिलियन में क्या दिख रहे होगे आपको, यहां पर एक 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 फंगस दिख रहा होगा। कौन है ये, ईस्ट है, यूनिसेलुलर फंगस है, यूनिसेलुलर फंगस है। तो ये बडिंग के थ्रू क्या करता है अपना रिप्रोडक्शन। तो समझो ये फंगस है, इसमें एक छोटा सा यहां पर क्या आ जाएगा, पहले एक बर्ड आ जाएगा, छोटा सा क्या हो जाएगा, बर्ड आ जाएगा। फिर ये बर्ड जो है पूरा का पूरा यहां से कट कर यहां पर ऐसे एक नया सा, मतलब इस फंगस से ये दूसरा फंगस, मतलब इस ईस्ट से ये दूसरा ईस्ट क्या हो गया, तैयार हो गया। किसके थ्रू होता है, जो प्रोसेस होता है उसको कहते हैं हम बडिंग, उसको क्या कहते हैं, बडिंग। यहां पर दिख रहा होगा, ये देखो आपको यहां पर ये बड दिख रहा है, देखो यहां पर ये बड तैयार हो रहा है, यहां से कटकर, यहां से ये कटकर ये ऐसे बड यहां पर तैयार होगा, ठीक है। यहां पर ये छोटे छोटे बर्ड्स यहां पर तैयार हो रहे हैं, समझ रहे हो। तो बडिंग के थ्रू क्या करता है, ये रिप्रोडक्शन करता है। चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। तो yeast perform alcoholic fermentation, yeast क्या परफॉर्म करता है, अल्कोहलिक फर्मेंटेशन। अब फर्मेंटेशन मतलब क्या हो गया भाई, फर्मेंटेशन, अल्कोहलिक फर्मेंटेशन करता है मतलब ये भी क्या करेगा, anaerobic respiration, anaerobic respiration perform करेगा। एनएरोबिक रेस्पिरेशन ये क्या करेगा, परफॉर्म करेगा, ठीक है। मतलब इसको भी ऑक्सीजन नहीं लगेगा रेस्पिरेशन करने के लिए। चला बहुत बढ़िया। तर जेव्हा हा अल्कोहोलिक फर्मेंटेशन करतो त्याच्यामध्ये काय होतो, हा जो कार्बोहायड्रेट आहे या कार्बोहायड्रेटला काय करणार, याला पाहिजे एनर्जी, इसको चाहिए क्या, एनर्जी। तो एनर्जी कैसे लेगा, इस कार्बोहाइड्रेट को ये तोड़ देगा, उसको अल्कोहलिक फर्मेंटेशन करके तोड़ देगा, और उससे क्या बनेगा, उससे बनेगा हमारा अल्कोहल, और उसी के साथ बनेगा हमारा CO2।
क्या बनता है भाई? अल्कोहल बनेगा और CO2 बनेगा और बनेगी एटीपी। और इस एटीपी को कौन यूज करेगा? इस एटीपी को यूज करेगा हमारा ईस्ट फॉर देयर पर्पस। लेकिन जब ईस्ट को तो नहीं पता था भाई कि मैं अपना काम तो कर रहा हूं, मुझे कार्बोहाइड्रेट मिल गया, मुझे मेरा पेट भरना है, तो उसने अपना अल्कोहलिक फर्मेंटेशन कर दिया, तो उसने तो एटीपी बना लिए, लेकिन बचा क्या? उसी के साथ बन गया हमारा अल्कोहल और CO2। अब ये जो अल्कोहल है इसी को तो भाई हम पीते हैं, समझ रहे, हम नहीं पीते, लोग पीते हैं, जो कि नहीं पीना चाहिए, ठीक है, जो एक है, लेकिन जिससे भी अल्कोहल बनता है उस अल्कोहल को ही कंज्यूम किया जाता है। तो ये क्या हो गया, इसने अपने काम के लिए करा, उसको क्या चाहिए था? एटीपी चाहिए, उसको एनर्जी चाहिए थी, लेकिन उसी के साथ क्या बन गया? अल्कोहल बन गया और CO2 भी बन गया। तो ये क्या हो गया, अल्कोहल तो हम हमारे लिए यूजफुल है, तो ये क्या हो गया हमारे लिए Useful Micro Organism, ठीक है। तो चलो ये तो समझ में आ गया। तो अभी ये किस तरह से, मतलब कौन से इस किस तरह से हमें यूजफुल होता है वो देख लेंगे, ठीक है। Saccharomyces, sugar cane juice, molasses, maize and barley. तो इनमें क्या होता है भाई, इन सारे इसमें होता है कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट इनमें भर भर के होता है, क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट। और कार्बोहाइड्रेट में भी क्या होता है, इसमें होता है ग्लूकोज, ठीक है, इनमें क्या होता है? ग्लूकोज। तो ये जब ग्लूकोज है, ग्लूकोज पे क्या करेगा ये? अल्कोहलिक फर्मेंटेशन करेगा। अल्कोहलिक फर्मेंटेशन करेगा तब क्या, तो अब ये जो ग्लूकोज है वो टूट जाएगा पूरा का पूरा, इसका क्या हो जाएगा, एनारोबिक रेस्पिरेशन जब करता है, अल्कोहलिक फर्मेंटेशन करता है, तो उससे क्या बनेगा भाई? इथेनॉल बनेगा। ये क्या होता है, हमारा प्राइमरी प्रोडक्ट होता है, प्राइमरी प्रोडक्ट होता है, ठीक है। उसी के साथ हमें सेकेंडरी प्रोडक्ट भी मिल जाता है जिसका नाम है ईस्टर। तो ये क्या है हमारा, ये हो जाता है हमारा सेकेंडरी प्रोडक्ट। प्राइमरी प्रोडक्ट कौन है हमारा? अल्कोहल। और सेकेंडरी प्रोडक्ट कौन है भाई? वो है हमारा ईस्टर। वो क्या है हमारा? ईस्टर, ठीक है। तो ये जो इथेनॉल होता है वो कैसे होता है? वो होता है स्मोकलेस फ्यूल होता है, स्मोकलेस फ्यूल की तरह काम करता है, जिससे भाई इसको जलाओ धुआं नहीं निकलेगा। उसी के साथ इससे हमें मिलता है जो आपको, आप कभी इंजेक्शन लेने गए होगे तो डॉक्टर क्या करता है, डॉक्टर पहले कुछ तो भी लिक्विड लेता है ब्लू कलर का कॉटन पे और आपको ऐसा लगाता है और आपको बड़ा ही ठंडा ठंडा लगता है। तो वो क्या होता है? वो होता है भाई स्पिरिट। वो क्या होता है हमारा? स्पिरिट। तो स्पिरिट भी किससे मिलता है? स्पिरिट भी मिलता है भाई हमारे इथेनॉल से ही निकाला जाता है। तो जब ये ईस्ट, मतलब ये कौन सा है? सैक्रोमाइसिस सर्विस, ये एक, एक, अ, स्पीसीज है, ठीक है, किसका? ईस्ट का। तो ये जब जो है क्या करता है, अल्कोहलिक फर्मेंटेशन करता है, जिससे क्या बनता है? अल्कोहल बनता है। तो इसको हम कहते हैं ब्रीवर्स ईस्ट।
ब्रीवर्स ईस्ट। ये क्या है भाई? ये बीवरेजेस है पूरे के पूरे, इथेनॉल विथेनॉल क्या है? ये बीवरेजेस है पीने के लिए, तो इसको कहते हैं ब्रीवर्स ईस्ट। अब इसका दूसरा काम भी है, इसका दूसरा काम भी है। अब दूसरा काम कौन सा है देखो, Saccharomyces cerevisiae use in production of spongy bread. तो आपने बड़े ही नरम नरम ऐसे स्पॉन्जी स्पॉन्जी ब्रेड खाए होंगे, तो ये और आपने जब इसको खोल के देखा ब्रेड को तो आपको वहां पर होल होल दिख रहे होंगे, बराबर है। और उस होल के ही वजह से वो क्या हो जाते हैं, स्पॉन्जी स्पॉन्जी होते हैं। लेकिन वो होल बनता कैसे है? तो भाई हमें पता है कि जो हमारा ब्रेड बनता है वो किसके किसके थ्रू बनता है, उसको हम करते हैं आटा यूज करते हैं, चाहे वो आटा किसका भी हो। तो भाई आटे में क्या है भाई, आटे में हमारा कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट बराबर है, कार्बोहाइड्रेट यानी कि आप समझ लो ग्लूकोज है। अब उसको ये तोड़ेगा, अल्कोहलिक फर्मेंटेशन करेगा, तो उसके साथ क्या निकलेगा हमारा अल्कोहल, मतलब इथेनॉल प्लस क्या निकलेगा CO2। तो भाई अल्कोहल तो है लेकिन CO2 बना, तो आपको पता है जब आप उसको आटे को भिगाओगे और उसको रख दोगे तो इसके अंदर क्या है हमारा सैक्रोमाइसिस सर्विसी, आपने ईस्ट डाला था, फिर वो क्या करेगा, अल्कोहलिक फर्मेंटेशन करेगा और कार्बोहाइड्रेट लेके फिर वो CO2 बाहर बाहर निकलता जाएगा। और आप देख पा रहे हो कि जो आटा है हमारा ऐसे ऐसे धीरे धीरे फूलता जाएगा। ये फूल क्यों रहा है? क्योंकि वहां पर CO2 क्या हो रहा है भाई, ऐसे ट्रैप हो रहा है। CO2 क्या हो रहा है, ट्रॅप हो रहा है। और ट्रॅप होने के वजह से ही, ट्रॅप झाल्यामुळे तो काय होणार, असा डो आपला जो आहे त्याला आटा जो म्हणतो आपण, त्याला भिजवलेला, तो कसा असतो, फुलत असतो। आणि जेव्हा आपण त्याला काय करणार, आपण जेव्हा त्याला आपण बेक करणार, त्याला आपण आगीत ठेवणार, तेव्हा काय होणार, हा CO2 काय पूर्ण इव्हॅपोरेट होणार, पूर्ण CO2 काय उडून जाणार। मग वाचली काय फक्त ती पोकळी, आणि त्यामुळेच काय झालं, ब्रेड झाला आपला स्पॉन्जी। समझ रहे हो, इस तरह से क्या होता है, ब्रेड का, ब्रेड के प्रोडक्शन में भी इसका यूज होता है। लेकिन कुछ कुछ जो है बायो रिमीडिएशन में भी यूज किया जाता है, बायो रिमीडिएशन, ठीक है। जो हार्मफुल मटेरियल है उसको ये जो ईस्ट है खुद में संभाल लेते हैं, खुद में खा लेते हैं और नेचर को बचा देते हैं। जैसे कि येरोविया लिप्टोलिटिका, ये क्या करता है, use to absorb the toxins release during production of palm oil and heavy metals and minerals release from the industrial process. तो इंडस्ट्रियल प्रोसेसिंग जो चलती होती है उसमें क्या निकलते हैं, निकलते हैं हेवी हेवी मेटल्स निकलते हैं, उसी के साथ बहुत सारे मिनरल्स निकलते हैं जो कि क्या करेंगे, इन्वायरमेंट का पोल्यूशन करेंगे, ठीक है। और उसी के साथ जब हम पाम ऑयल जब बनाते हैं, पाम ऑयल का प्रोडक्शन होता है, उसी के साथ कुछ कुछ टॉक्सिन्स निकलते हैं, तो ये क्या करेंगे, ये सारी की सारी चीजें इन्वायरमेंट को हार्मफुल करेंगे, इन्वायरमेंट को क्या करेंगे, पोल्यूट करेंगे। तो उसको बचाने के लिए कौन है भाई, ये येरोविया लिप्टोलिटिका फंगस जो है ये क्या करेगा, मतलब ईस्ट जो है फंगस, तो ये क्या करेगा, ये जो है उसको बचाएगा, उसको खुद में खुद एब्जॉर्ब कर लेगा, ये सारी के टॉक्सिन्स मिनरल्स जो कि जो कुछ भी है हेवी मेटल्स उसको एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है। तो इसके वजह से क्या होगा, पोल्यूशन नहीं होगा। उसी के साथ सैकरोमाइसिस सर्विसी, ये क्या करता है, एब्जॉर्ब आर्सेनिक। आर्सेनिक भी क्या है, एक मेटल है, तो वो भी क्या कैसे हार्मफुल है इन्वायरमेंट के लिए, तो उसको भी खुद के अंदर क्या कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लिया। और ये है बैक्टीरिया अल्केनिवोरैक्स। तो ये अल्केनिवोरैक्स क्या करता है, जो ऑयल स्पिल होता है, ऑयल स्पिल मतलब बड़े-बड़े जहाज ऐसे समुंदर से आ रहे हैं और उनका एक्सीडेंट हो जाता है, तो ये जहाज क्या कैरी कर रहे थे, बहुत सारा तेल कैरी कर रहे थे, बराबर है, ऑयल लेके आ रहे थे, लेकिन उनका हो गया एक्सीडेंट, तो पूरा का पूरा तेल किधर गिर गया भाई, समुद्र के पानी में गिर गया। अब समुद्र के पानी में जब गिरा तब क्या हो जाएगा, ये तैर, बराबर है, तर काय होणार, त्या सरफेसवर, वॉटरच्या सरफेसवर तो तेल कसा असा असा तरंगत असणार, मग कसं करणार, मग त्यामुळे काय होणार की ऑक्सीजन जो आहे तो डिझॉल्व नाही होणार आणि एक्वेटिक लाइफ कसं होणार, मरून जाणार, बरोबर है। तो उसको निकालने के लिए हम भाई मैकेनिकली भी निकाले, कितना भी हम जाए कटोरी भर के ऐसे डाले, कुछ भी कुछ भी करे, हम नहीं निकाल सकते। लेकिन कुछ बैक्टीरिया होते हैं अल्केनिवोरैक्स, ये क्या करते हैं, उस ऑयल को खा लेते हैं, उस ऑयल को क्या करते हैं, खा लेते हैं, ठीक है। हाइड्रोकार्बोनोक्लास्टिक बैक्टीरिया कहा जाता है इनको, हाइड्रोकार्बोनोक्लास्टिक बैक्टीरिया, जो आप 10th में पढ़ने वाले हो, ठीक है। तो इसके वजह से क्या हो जाता है, पूरा का पूरा ऑयल जो है वो सरफेस से निकल जाता है। तो समझ रहे हो इस किस तरह से हमें यूजफुल रहा, कुछ कुछ फंगस किस तरह से हमें यूजफुल रहे और कुछ कुछ बैक्टीरिया किस तरह से हमें इतने सारे फायदे दे गया। तो भाई बताओ अब कौन कहेगा कि हर एक माइक्रोब जो है वो हार्मफुल होता है? नहीं भाई, अभी देख लिया कि बहुत सारे useful microbes भी हमें दिखते हैं और उसका हम यूज करते हैं डे टू डे लाइफ में। आई होप कि आपको ये लेक्चर बहुत आसानी से, बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया, क्रिस्टल क्लियर आपके पूरे टॉपिक हो गए होंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं इसके नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है, जो कि होगा एंटीबायोटिक्स के बारे में, ठीक है। तब तक के लिए नमस्कार मंडळी, भेटूयात नेक्स्ट लेक्चरमध्ये। धन्यवाद।